पर्विन जी मैं ये बताना चाता हूँ, हमारा वर्ड हमेशा हमारे साथ रहा है तब भी पारसद गने हैं, मॉकादिया है वर्ड वालोंने, 사प एक इच्छा रही है, काम करे, काम करे, काम करे पाजपा की शरकार है एक छोटा सा सेर है हमारा एक कश्बा है सेर पूरा है भी नहीं यहां बाजपा की सरकार है उड़ा साब थे तब बहुत काम किया बहुत काम सिरफ सिरफ अब बाजपा की देन है के विदायक की चल्दे नहीं देते एक तो सबसे बड़ी बात है पैसे गा नमस्कार आप सबकी खबर टीवी देख रहे हैं मैं प्रवीन अलावतूं आप सबी जानते हैं चाहे पार्षित का चुनाव हो चाहे चेर्मन का चुनाव हो उसका पारा पूरी तरीके से हाई हो चुका है वैसे इगर में काफी ज्यादा पड़ रही है लेकिन जैसे ही चुना के मोताज नहीं है हमेशा से समाजिक सरुकार के काम में आगे रहते हैं चाहे वार्ड की जन समस्याव की बात हो ना केवल वार्ड की बल्की पूरी जज्जर विदान सभा की बात कर लें किसी अन्या समाजिक काम हो गरीब जनता की आवाज उठानी हो तो शीशपल भाई है वो हमेशा ही आगे रहते हैं कॉंग्रिस परष्ट भूमी के काफी मजबूत नेता हैं माने जाते हैं दिपिंदर हुद्डाखेमें के भी काफी मजबूत नेता हैं वो शेहर में माने जाते हैं जैसा कि मैंने बताए कि आप किसी परिच्चे के मोताज नहीं है दोबारा से आप वार्ड नमबर चार से है दावेदार आप बने हैं मजबूत दावेदार है आप पहले भी रह चुके हैं पारशद तो अब की बार क्या विजन है क्योंकि आप बेहद मजबूत है जनता से पहले परविंट जी मैं ये बताना चाहता हूँ हमारा वार्ड हमेशा हमारे साथ रहा है तब भी पारशद बने हैं मोका दिया है वार्ड वालों ने सिर्फ एक इच्छा रही है काम करे काम करे काम करे बीच में दो तीन पारशद भाई हो रहाए उतना काम नहीं करवा किस वज़े से नहीं दे पाए हमें नहीं पता लेकिन तब भी वाड़ वाड़े मेरे पास आते हैं चाहिए मैं बढ़ा हूँ चाहिए वो मेरे पर विश्वास करते हैं मैं उनके साथ रहता हूँ उसके बावजूद सबसे बड़ा हमारे वाड़ के अंदर जो प्रोब्लम है तो शेवर की पाणी की जंगे जंगे गंदा पाणी आ रहा है उनको उनका समाधान करेंगे जैसे हमारी नीम वाली हुई हमारा हमारी देव कालोंई जेंद कालोंई सबसे बुरा आलवां कुछी गड़ियां भी मैंने बनवाई थी साल बर पहले 10-12 गड़ियां थी वालकी फुल की बड़ी छोटी सब मिला के वाड़ वाड़े आये थे उन्होंने कहा था भई यह हम बड़े परेशान हैं जितना मेरे से हो सका उतनी मेने कोसिस करके अपसरों के हाथ पहर जोड़ के बाईचारे से करके वो काम किया अब जो देवकालोनी है जो भी पारसट बनते हैं या कुछ कर रहे हैं वहां कुछ करवा नहीं पाए वहां हम भी जाते हैं तो हमें भी शरम आती है कि भी इतना बुरा हल उनसे बोट भी मांगने जाते हैं वो बड़ी इच्छा की नजर से देखते हैं हमारी तरफ के भी हमारे काम करवाएंगे लेकिन फिर भी वो लोग काम क्यों नहीं करवा पाई, बजट भी बहुत आया, पैसा भी बहुत था कमेटी में, क्यों नहीं करवा पाई वो तो वो जानते हैं, लेकिन सब से पहले देव कालोनी, नीमवाली और जैंद कालोनी इन में बिजली, पानी, लाइट, गड़ी सब मैं करवाने का वादा कर चुका हूँ और मैं करवाँगा आशिरवाद रहे, चाए ना रहे, तब भी वो वादा करके आए, काम जरूर करवाँगा यह तो कहने वाली बात हो गई, रहे ना रहे, है या नहीं आशिरवाद, पूरा समर्थन आपको केवल एक वाड की राजनीती से बांद के हम नहीं देख सकते क्योंकि आप कॉंग्रिस के बड़े जाने माने चेहरे यहां से हैं समस्या ना केवल आपके वार्ड की, बलकि पूरे जजजर शहर की भी अदिकतर समस्या है रही है तो आप से हम वार्ड से हट के भी पूछ सकते हैं जो जजजर शहर की यह खामिया मानते हैं, दिकतर कालोनियों में यह समस्या हैं तो किसे जिम्मेदार आप ठहराएंगे भाजपा को जिम्मेदार ठहराएंगे या क्योंकि विधायक तो कई सालों से यहां पर कॉंग्रेस पार्टी से गिता बुकली बन रही है तो यह दिक्कते आखिरकार क्यों आ रही है पिछले आठ साल से भाजपा की सरकार है क्या मानते सिरफ सिरफ अब बाजपा की देन है के विदायक की चल देने देते उनके कहने से काम नहीं होता क्यों नहीं होता वो अपने पास करवाती हैं बजट लेकिन ये बजट पास नहीं होने देते वो बहुत लड़ाई लड़ती हैं अपना काम करती हैं लेकिन नहीं चल पारी क्या क अब इतना प्रोबलम है इस सहर के अंदर छोटा सा काम करवाना है क्या है हमारा कस्वा एक वाड जैसा है पूरा सहर छोटा सा वाड जैसा है 38,000 बोट है तीन किलोमेटर में सारा फैला हुआ है एक बारी 100-200 करोड रुपे दे के इसका सीवर पाने का काम करवा दे वाड चका लेकिन यह करवाना ही नहीं चाहते हजारों बार अप्लीकेशन दे चुकें जी यह रोड खराब है आप बादरगड रोड देख लो यहां से बादरगड रोड देख लो इतना बुरा आल है इतना बुरा आला नुमान मंदिर के पास देख लो बगत सिंग चोक के पास देख चोटी शी बूंद आते ही नाले रुके हुए हैं, सपाई नियोरी, अब सपाई चल रही हैं, अब पता नहीं क्या हो रहा है, बाजपा सरकार फैलियर सरकार है अधिकतर शहरों में शहरी मध्यमवर्गे परिवार रहते हैं, जिनके चोटी-चोटे सपने और चोटी-चोटी समस्याएं हैं, तो जब हम उनसे बात करते हैं, प्रैस वाले उनसे पूछते हैं, तो वो शहरी मध्यमवर्गे परिवार खुल के ये बात बोलते हैं माईक पे, कि हम तो मतलब टेक्स भी अपना पूरा देते हैं जो सरकार हाउस टेक्स वगएरा लेती है नया चीज़ों पर भी टेक्स देते हैं तो आखिरकर फिर भी उनकी इन समस्याओं को समाधन आखिरकर क्यों नहीं हो पाता क्या मेजर कारण आप मानते हैं एक तो सबसे बड़ी बात है पैसे गाम मिश उपियोग आता है नगरपालिय गाम में आता है पारसद या कोई भी लगा लो सवार्थी हो जाते हैं कि मेरी यह गली बनेंगी यह बोट बनेंगी जजज़र सेर के अंदर गलियों में कोई प्रोब्लम नहीं पुड़ा साब ने स काम हो जाए लेकिन वो काम नहीं करवाते सब वेस्टेज़ पैसा जाता है कि आप कहीं भी जाके देख लो वार्ड में सबी गड़ियों में पक्की हैं लेकिन बारी कालोनी आएं वह लोग इतने परेशान हैं चाए वो कालोनी किसी ने भी काटी हैं सरकार के साथ रहके अपनी रजिस्ट्रिया रुकी हुए हैं उससे भी प्रोब्लम सभी लोगों को उसको खोलो हमारा सेर तभी तो बढ़ेगा तब सरकार चाहेगी तभी तो बढ़ेगा हर चीज को अवेद बता देते हैं आगे बढ़ने नहीं देते सबसे गल्त बात यह आप पिछले काफी समय से भाजपा को लेकर काफी मुखर हैं भाजपा का लगातारा विरोध करते रहते हैं ऐसे में अगर परधानी पद्गी अगर मैं आपसे बात करूँ क्यों कि आपसे पूछा जा सकते हैं यह सवाल भाजपा ने टिकट दे दी है आमादमी पार्टी ने भी टिकट दे दी है कॉंग्रेस का फैसला था सिंबल पे नहीं लड़ा जाएगा लेकिन परदे के पीछे एक जो होता है कि चेहरे ये हैं कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से तो उसमें भी आपर काफी जिम्मेदारी होगी तो भाजपा को रोकने के लिए ऐसे में क्या करेंगे जब कॉंग्रेस जो नेता हैं उनके पास सिंबल नहीं होगा इसको लेकर क्या कश्मकश चल रही है भाजपा को कैसे रोक पाएंगे जो अमारे भाई पार्टी के जो भी कारिया करता थे जिनोंने चेर्वेन निपद के लिए अपना फारंबरा है उसमें सबसे बड़ी बात यह है सब भाईयों की मीटिंग होई थी क्या फारंबर लो जो भाई कहेंगे जो भाई चारा कहेगा जो उपर से आदेश आएंगे यह एक था बैटके एक जाइस दो तीन में निवर जाएंगे और कॉंगरेश की पार्टी से कोई ना कोई चेहरा होगा Euh बाकी नामंकरन बाकी बापिस हो जाएंगे पकी वापिस हरें अगर ऐसा होता है लोगों के दिल में बशे हुए हैं वो सिरफ सिरफ उड़ा साब को दिपंदर भाई को देखेंगे और चेहर को देखेंगे कि ये अच्छा है तो अराम से रुख जाएगी कोई बड़ी बात नहीं है काफी गर्मी है ऐसे में सुबह सुबह निकल जाना हो जाता होगा भी लगाता होना आपके पास आ रहे हैं तो जब लोगों के बीच में जा रहे हैं तो लोग कैसा आशिरवाद आपको दे रहे हैं कैसा रिस्पोंस आपको दे रहे हैं और साथ साथ दो जिम्मेवारी आपके पास है एक तो आपका खुद का चुना हो गया आप वार्ड से और दूसरा ये हो गया इसके साथ सा जो कांग्रेस की तरफ इशारा किया जाता है तो वो दोरी जिम्मेवारी भी शिश्पाल है वो आपको निबानी पड़ेगी तो कैसे निबा रहे हैं वार्ड की जिम्मेवारी तो में सुबह 5 बजे उठते हैं साड़े 5 बजे घर से निकल जाते हैं लोगों का अशिरवाद मिलता है बहुत अच्छे से रिस्पोंस मिल रहा है रही अपनी पार्टी की बात जो जुम्मेवारी उपर वाले देंगे जैसी जुम्मेवारी लगा वो तो रायपूर गए हुए क्या उसकी कमी खले गी अभी चुनाव में क्योंकि भाजपा के सभी निता यहां पे हैं उंप्रकाश धनकर लगातर कह रहे हैं कि कॉंग्रेस पार्टी तो लगबक चुनाव वैदान से जा चुकी है वो रायपूर चले गए हैं तो क्या उस च विदायक दल के निता सांसत सुना जाएगा उसके बाद गिता बुकल भी यहीं आएगी सब को जो भी पार्टी के आदेस होंगे वो सब पूरा होगा उन पर बाची चल रही है कि हाँ सब के साथ शेहर बचाना एक सबसे महत्मूर पड़ा होगा सब के साथ संपरक में सब के साथ अपने दिपेंदर भाई साहब के भी विदायक के भी सब के साथ यह कि मेरा आफरी सवाल है क्या अपील करना चाहेंगे अपने वारडवाश्यों से भी और पूरे जजजर वास्यों से भी क्या अपील हाँ आपकरा प्र पार्टी का हो उसको जिताओ जो काम करने की नियत से वार्ड में आता है चाहे किसी पार्डी का कोई चुनाओ नहीं होता ये बाईचारे का होता और काम करने का चुनाओ होता है मेरी तो सभी से ये अरदास है कि उन्हीं आदमियों को जिताओ जो आपके वार्ड का काम कर सके उसमें ना कोई जात ना पात ना हिंदू ना मुसलमान ना हैं कुछ भी नहीं सिरफ एक मकसद होना चाहिए सबी भाईयों का कि यह हमारे साथ खड़ा रहेगा और हमारे वार्ड का काम करेगा हमारे सेर का काम करेगा अभी पूरे इंट्रू के दर्मियान हमने मैसूस कि आप चाहते हैं कि कॉंग्रेस के लोग जीते हैं अपिल में आप कह रहे हैं कि पार्टी मत देखिए कुछ भी मत देखिए जो चेहरा अच्छा हो उसको चुनिए यह कैसे चलेगा यह यह चेहरा में पारसद के लिए बोल हैं जी पारसद एक ऐसा कंडिडेट होता है बाईचारे का यहां किसी पार्टी का कुछ नहीं होता कॉंग्रेस की बड़ी बात है सिबल तो दिया नहीं यहां आ गया बाईचारे का चुनाओ बीजेपी ने दिया है वो हमारे उपरवारे डिसाइड करेंगे कि इसका क्या कर तो पार्शद के लिए बोल रहा हूं मैं वो शिशपाल जी के इंट्रू में आपने खुद महसूस की होगी इननों ने एक इशारा भी किया है कि कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से एक फैसला पहलेगी लिया गया था कि सभी चहरे अपना नामंकन जरू से जरू दाकिल करें और जल्द ही इस बात का भी ऐलान कर दिया जाएगा कि दिपिंदर हुड़ा के समर्थित चहरे हैं आखिरकार वो कौन है वो शीशपल मलिक मानते है कि कॉंग्रेस यहां से प्रधानिपद के लिए भी पठकनी देने का काम करेगी खुद के वार्ड के बारे में भी समस्याओ को बिले कर इनों ने खुल कर बोला है कि चाहे देव कालोनी की बात हो चाहे इनके वार्ड की अन्या जो समस्याओ है उनको लेकर शीशपल मलिक कि हमारी यह समस्याओ उसका समाधन आप करिए शीशपल मलिक पर दोरी जिम्मेवारी भी आ जाती है एक तो इनका खुद का चुनाव है उसके साथ साथ जो चेर्मेनी का चुनाव है जो चोधर की असली लड़ाई जजजर शेहर की है और कॉंग्रेस के लिए काफी महतपू है यहां से बाजी मारे उसके लिए कॉंग्रेस लगातर चिंतन मंथन में लगी हुई है शीशपल जी का ये भी कहना है कि आज भी जो कॉंग्रेस के शेहर के स्थानिय नेता है एक महतपूर मीटिंग का योजन किया जाएगा लेकिन इतना तो साफ है कि भाजपा ने सिंबल पर भाजपा जजबा गडबंदने सिंबल पर अपना उमिदवार दिया है उसको लेकर कॉंग्रेस भी घहरे चिंतन मंथन है उसमें लगी हुई है और जब दस तारीकों रजसभा के लिए वोटिंग हो जाएगी तो कॉंग्रेस के यहां से जो स्थानिय विदायक वो भी आ आने हैं और जो चेर्मेन है उसको उस सीट को अपने पास रखना है शुक्रिया